हेलो फ्रेंड्स बल्कम बैक टू माई चनल नमस्ती फेस पैक लगाने से हमारी चेहरी की तवचा में चमक बनी रहती है विंटर्स के मौसम में चेहरी की तवचा में हिल्दी ग्लो के लिए आज मैं शेयर करने जारी हूँ खजूर यानि डेट्स का होममेट फेस पैक को सही बनाए रखने में मदद करता है साथी इसमें विटामिन ए और सी और कई सारे न्यूट्रियंट्स पाया जाते हैं जो तवचा को हेल्दी और सौफ्ट बनाए रखने में मदद करते हैं इस फेस पैक को बनाने के लिए मैंने लिया है पांच खजूर यानि डेट्स इन खजूर से गुठली निकाल करके अलग कर लें इसके बाद खजूर को एक छोटे कद्दूकस से घिस लें आप चाहें तो इसको ब्लेंडर से ब्लेंड भी कर सकती है मैंने खजूर का पेस्ट कद्दूकस से घिस करके तैयार किया है अब खजूर के पेस्ट में मिलाएंगे एक चम्मच आटा यानि वीट फ्लोर एक चम्मच मिल्क पाउडर आदा चम्मच हनी यानि शहद ये सबी चीज़ें तचा के लिए बहुत हेल्दी होती हैं अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी मिला करके फेस्ट पैक को तयार कर ले अगर आपकी स्किन जादा ड्राई हो तो आप इस नर्सिंग होममेट डेट फेस्ट पैक में टूथी ड्रॉप आमेंडायल यानि बदाम का तेल मिला सकती है आप चाहें तो इस खजूर के फेस्ट पैक में पानी के जिगे दूर भी मिला सकती हैं फेस्ट पैक को फेस्ट पर 15-20 मिनट तक लगा करके रखें उसके बाद पानी से दो लें हाँ फेस्ट पैक को लगाने से पहले एक बार पैच टेस्ट जरूर कर लें कि ये आपको सूट करता है की नहीं इस फेस्ट को लगाने से तुचा की ड्राइनेस खतम होती है सॉचा सॉफट और मुलायम लगती है तुचा में चमक लिखती है तो आप भी ट्राई करें इस नरसिंग डेट फेस्ट पैक को I hope ये फेस्ट पैक आपको अच्छा लगेगा पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू, बाई